सबसे पहले यार उन सभी व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स को सॉरी बोल रहा हूँ जो मुझे रेगुलरली वॉच कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों काफ़ी टाइम से मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं की है। तो ऐसे में ये ऐसा क्यों हुआ वो भी मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों पढ़ाई का थोड़ा सा प्रेशर है क्योंकि एग्जाम्स के टाइम आ गए हैं, इसलिए मैं वीडियोस पे थोड़ा ध्यान दे नहीं पाता हूँ। तो चलिए फिर भी मैंने सोचा कि पाँच छः मिनट की एक वीडियो बनाई जाए जिससे हमारे व्यूवर्स का टाइम जो है वो भी ना वेस्ट हो और उन्हें कुछ नॉलेज की बातें ही बता दी जाए। तो यार इस पाँच छः मिनट का जो टॉपिक है वो ये है कि गूगल एडसेंस का जो गवर्नमेंट आईडी वेरिफिकेशन है उसमें काफ़ी ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम आ रही है, लोग उसे बाईपास नहीं कर पा रहे हैं। बाईपास इन the sense कि वो कोई हैकिंग क्रैकिंग करके बाईपास नहीं, जेन्युइन तरीके से लोग उसे बाईपास नहीं कर पा रहे हैं। मतलब आप नेक्स्ट स्टेप में नहीं जा पा रहे हैं, आपका जो गवर्नमेंट आईडी वेरिफिकेशन है उसको अप्रूव नहीं किया जा रहा है, जिससे आप अपना पैसा जो है, आपका जो गूगल एडसेंस में जो भी इनकम है उसको आप बैंक अकाउंट में नहीं ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये जो बाईपास का प्रोसेस है, ये जो जेन्युइन बाईपास का प्रोसेस है, ये कैसे होगा और इसमें क्या क्या बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। भाई अभी से लाइक कर दो इस वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया है, और यार चैनल पर नए आए हो ना तो सब्सक्राइब कर लो क्योंकि ऐसी वीडियोस आपको इस चैनल पे देखने को मिलेंगी। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यार ये सारी बातें करने से पहले मैं एक पॉइंट और रखना चाहूँगा कि आपको सबसे पहले ये जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है कि ये गूगल एडसेंस का गवर्नमेंट आईडी वेरिफिकेशन होता क्या है, ये कब होता है, कैसे होता है। तो ये सारे पॉइंट जानना सबसे पहले बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब आपके एडसेंस में यूट्यूब की जो इनकम है ट्रांसफ़र होती है और आपके एडसेंस में टेन डॉलर कंप्लीट हो जाते हैं, तो गूगल एडसेंस आपके एड्रेस को वेरीफाई करने के लिए एक लेटर भेजता है, एक पिन भेजता है आपके एड्रेस पे, और वो पिन आपके एड्रेस पे रिसीव होता है। आप उस पिन को रिसीव करते हैं और उसके बाद में उस पिन को आप एंटर करते हैं अपने गूगल एडसेंस में अपने पेमेंट को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए। लेकिन यहाँ पे जो गूगल एडसेंस की सिक्योरिटी है वो इतनी ज़्यादा हाई हो चुकी है, उसकी जो पॉलिसीज़ हैं वो भी इतनी ज़्यादा हाई हो चुकी हैं कि इस पिन वेरिफिकेशन के बाद में भी गूगल एडसेंस को सुकून नहीं मिलता है। उसको न दिन में चैन है न रात में चैन है, यही वाली बात है कि उसको गवर्नमेंट आईडी प्रूफ भी चाहिए। बिल्कुल सही बात है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फेक चैनल्स भी बनने लगे थे और एक आदमी कई सारे एडसेंस को यूज़ करता था, तो यहाँ पर ये चीज़ें थोड़ा गलत थी। तो ऐसे में ये कदम जो उठाया गया ये भी काफ़ी अच्छा था। और ये जो गवर्नमेंट आईडी वेरिफिकेशन है यही है कि जब आप पिन एंटर कर देते हैं अपने गूगल एडसेंस के अकाउंट में, तो साथ में उसके नेक्स्ट स्टेप में आपको गवर्नमेंट आईडी प्रूफ भी देना होता है। अगर आप गवर्नमेंट आईडी प्रूफ नहीं देते हैं तो आपका जो पेमेंट है वो बैंक में ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा। मतलब सबसे पहले आपको एक पिन रिसीव होगा, उसको आप एंटर करेंगे तो आपका जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो कुछ गवर्नमेंट आईडी प्रूफ वाला होगा, जहां पर आपको एक गवर्नमेंट आईडी प्रूफ सबमिट करनी होती है। तो उस गवर्नमेंट आईडी प्रूफ में आप ड्राइविंग लाइसेंस या फिर आप आधार कार्ड या जो भी आपका पैन कार्ड है वो आप दे सकते हैं और इजीली आपका जो बाईपास है वो कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर ध्यान में क्या क्या चीज़ें रखने वाली हैं उस पॉइंट को आप सुन लीजिए। तो यहाँ पे जो सबसे पहला पॉइंट है ध्यान में रखने वाला वो ये है कि जब भी आप government I D proof submit कर रहे हो तो आपका जो गवर्नमेंट आईडी प्रूफ का जो फोटो है वो एकदम क्लियर होना चाहिए, ना उसमें कोई भी लाइट इफेक्ट हो, ना कोई भी ग्लो हो, कुछ भी नहीं होना चाहिए। एकदम क्लियर फोटो आप नेचुरल लाइट में क्लिक करके फिर इसके बाद में सबमिट करिए, अदरवाइज जो आपका ये सबमिट है ये कैंसिल हो जाएगा और ये डिसअप्रूव कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको एकदम क्लियर फोटो क्लिक करनी है, एक अच्छे फ़ोन से क्लिक करिएगा, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा। और आपको फालतू चीज़ें उस फोटो में नहीं रखनी है, आसपास में कहीं कुछ पड़ा हुआ है या कुछ पड़ा हुआ है ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए। एकदम क्लोजली आप फ्रंट वाली फोटो को आपको क्लिक करना है और उसको सबमिट करना है। जी हाँ दोस्तों, दूसरा पॉइंट भी यही था कि आपको फ्रंट वाली फोटो को, जिसमें मान लीजिए आप आधार कार्ड या पैन कार्ड सबमिट कर रहे हैं तो वहां पर जो नाम वाला पोर्शन होता है उसका जो फ्रंट फेस होता है उसको ही आपको सबमिट करना है, बैक वाले फेस को आपको नहीं सबमिट करना है। ये हमारा दूसरा पॉइंट। तो दो बातें ये हो गई। अब दोस्तों बात कर लेते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में। जो तीसरी बात आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि आपका जो गूगल एडसेंस का जो एड्रेस है वो आपका गवर्नमेंट आईडी प्रूफ से मैच करना चाहिए और आपका जो नाम है वो भी गवर्नमेंट आईडी प्रूफ से मैच करना चाहिए। अगर मैच नहीं करता है तो आपका ये गवर्नमेंट आईडी verification रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ये आपका डिसअप्रूव हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो ऐसे में आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम झेलने को पड़ सकती है। तो यार चौथा जो यहाँ पर पॉइंट है ये एक क्वेश्चन के तौर पे है, काफ़ी ज़्यादा यार पूछा गया ये क्वेश्चन मुझसे कि ये जो गूगल एडसेंस का जो वेरिफिकेशन होता है, मतलब गवर्नमेंट आईडी जो आप सबमिट करते हैं, क्या ये अट्ठारह साल से नीचे की हो सकती है? मतलब अगर अट्ठारह साल से नीचे की होती है it means कि आप अट्ठारह साल से कम में भी गूगल एडसेंस को यूज़ कर सकते हैं। सीधा सा क्वेश्चन ये है कि क्या हम गूगल एडसेंस का अकाउंट अट्ठारह साल से नीचे की एज में बना सकते हैं या फिर नहीं बना सकते हैं? तो मेरे यहाँ पर आंसर यही है कि दोस्तों आप जब तक बालिग नहीं हो जाते, मतलब अठारह ईयर के ऊपर नहीं हो जाते, तब तक आप गूगल एडसेंस को नहीं यूज़ कर सकते हैं, आपका ये वेरिफिकेशन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ऐसे में आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको बनाना ही है तो आप अपने फैमिली का बना सकते हैं, आप अपने फैमिली का जो गूगल एडसेंस है उसको क्रिएट करके अपने फैमिली के गवर्नमेंट आईडी प्रूफ से उसको वेरीफाई करके आप यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल। बट आप अट्ठारह साल से अगर नीचे हैं तो फिर आपका वेरिफिकेशन नहीं हो पाएगा। तो यार ये जो चौथा पॉइंट मैंने आपको बताया ये काफ़ी ज़्यादा मेरे से पूछा गया था, तो I think आपको आंसर मिल गया होगा। तो यार इसी बात पे एक लाइक कर दो वीडियो को। और पांचवा जो पॉइंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यार जो यहाँ पर पांचवा पॉइंट है वो एक सजेशन के रूप में है, छोटा भाई समझ के आप इस सजेशन को अपने पास रख सकते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मैं आपका ख्याल रखता हूँ। तो यहाँ पर जो पांचवा पॉइंट है दोस्तों वो ये है कि आपको ये सारी बातें जो मैंने आपको बताई है उसको आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान में रखनी है, क्योंकि यहाँ पर आपको गवर्नमेंट आईडी वेरिफिकेशन के लिए सिर्फ मिलते हैं तीन चांस।
अगर आप तीन चांस फेल करते हैं तो उसके बाद में क्या होगा ये तो मैं भी नहीं जानता, बट अगर मुझे पता चलता है कि इसके बाद में क्या होगा तो बिल्कुल मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप क्यूरियस हैं इस बारे में जानने के लिए कि इसके बाद क्या होगा, तो इसलिए आप अपना गूगल एडसेंस मत बर्बाद कर दीजिएगा, क्योंकि एक लाइफ में सिर्फ आप एक ही गूगल एडसेंस बना सकते हैं अपने इस गवर्नमेंट आईडी प्रूफ से। इसलिए आप अपने एडसेंस को मत बर्बाद कीजिएगा। और मैं आपको बता दूंगा आने वाले टाइम में कि इसके बाद में क्या होगा अगर आप तीन बार भी फेल करते हैं तो। इसलिए आपको एकदम ध्यान से ये सारी चीज़ें करनी है और आपका जो Google adsense verification है वो यार कंप्लीट हो जाएगा और आप अपनी पेमेंट को ईजिली ट्रांसफर कर पाएंगे अपने बैंक अकाउंट में। तो उम्मीद है यार वीडियो आपको पसंद आई होगी। एक बार फिर से कह रहा हूँ कि अगर पसंद आई हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो भाई लाइक कर दो, लाइक चाहिए मुझको, लाइक कर दो वीडियो को। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं एक न्यू टेक्निकल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए signing off, bye।
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love, and that's